वेल्कम बेक टू माई चैनल आज मैं आपको बताऊंगी कैसे अपनी कोई पुरानी साड़ी इसको यूज करके एक न्यू आटफिट आप क्रियेट कर सकते हैं वह भी बहुत कम कॉस्ट में तो स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स साड़ी ऑप्शन है बंदनी प्रिंट की साड़ी है इसमें औल ओवर सेम पैटरन यूज हुआ है और इसमें साइड में एक बॉर्डर लगा हुआ है पतला सा बॉर्डर यूज किया गया है साड़ी में तो आपके पास अगर ऐसी साड़ी कोई भी फैब्रिक में ह कुछ भी हो कोई भी कलर में हो तो आप इसका एक परफेक्टली वैडिंग समल लहंगा अपने लिए बना सकते हैं आपको से वितना करना है साड़ी से आपको दोपट्टा लहंग को दोपट्टा और सकल्ट आप इससे क्रिएट कर सकते हैं तो सकल्ट है आपका परफेक्टल जाएगा और आप इसका अगर ब्लाउज यही उसकर ना चाहते हैं साड़ी का तो वह भी उसकर सकते हैं अधरवाइज अप सॉलिड अलग से फैबरिक लेकर उसका अपनी डिजाइन जैसे भी आपको पसंद हो क्रॉप टॉप में ब्लाउज में चोली में जैसा भी आपको पस अगर आप नहीं चाहते हैं इस टाइब का पृंट अपने लिए करेट करना तो आपके पास Add2 औप्षन है अनारकली आपको प्रिएट कर सकते हैं आपको इस और वैश यज जिससे आप Tyleon kreate team कर सकते हैं लगा करने के बाद अब की जाड़ी के बॉर्डर्स हैं आप लोज परने के बॉर्टम के घेरं जाड़ा चौन हाव przy useб Subs लेसे जोई कर सकते हैं नेक्स्ट साड़ी ऑप्शन है हमारी सिल्क की साड़ी जो की बिल्कुल प्लेर है और इसका कंट्रास्ट पल्लू है जो आपको दिख रहा हो गई मेज में और बोस साइड इसका गोल्डन बॉर्डर है ऐसी कोई भी अगर आपके पास साड़ी हो अगें कलर फैबरिक का कोई इ है उसको आप फ्रंट और बैक योक में आप यूज कीजिएगा जिस जैसे इमेज में दिख रहा है इस टाइप से आप क्रियेट कीजिएगा तो आपका एक सिंपल और क्लासी फ्लेर कुर्टी रेड़ी है थर्ड साड़ी आपसे हमारी सिल्क की साड़ी है आप अगर इसमें इमेज में देखें तो इसमें बॉटम में ब्रॉट एक बॉडर है और उपर एक छोटी छोटी बोटियां बनी हुई है तो इस टाइप की आपके पास साड़ी हो कोई भी कलर हो कोई भी फैब्रिक हो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप इस साड़ी को जिसमें ब्रॉट बॉड बॉर्डर है नीचे या बॉर्डर नहीं है तो प्रिंट है इस टाइप कोई भी पैटर्न आपके पास अगर है घर में तो आप इस टाइप की साड़ी का एक परफेक्टली लहंगा क्रिएट कर सकते हैं पर आप जब भी इस टाइप के लहंगे बनवाएंगे आपको यह धिया प्रिंट या गैदर डाल के बनेगी कली में नहीं बनेगी क्योंकि इसका नीचे डिजाइन है अगर आप कली काटेंगे तो पैनल एक साथ नहीं लगेंगे वो यह डिरेक्शनल है तो आप इसमें कली या प्लीट डाल के बनेंगे तब ही परफेक्टली होगी अगर आप वै जिस फैबरिक का आपने बॉटम बनवाया है और इसके लिए आप कंट्रास कलर की एक दो पट्टा लेके इसमें कैरी कर सकते हैं आपका परफेक्टली लहंगा बनके रेडी हो जाएगा नेक्स साड़ी है हमारी फुली नेट साड़ी आप देख सकते हैं इसमें अल ओवर वर्ड कैंजरोरी नहीं है कि आपके पास यह नेट में हो अगर शिफान में है किस भी हलकी कपड़े में हैवी वर्क साड़ी है है वे एमबॉइडरी हो रखिए उसमें एक बॉर्डर लगा हुआ है तो इस ट्राइप की साड़ी आजकल नहीं पहनी जाते हैं यह बहुत हैवी होती है तो आप इसको एक क्रियेट कर सकते हैं एक लॉंग गाउन में एंकल ल उस ट्राइप से एक परफेक्टली लॉंग गाउन अपने लिए कर सकते हैं आप इसमें बस लाइनिंग यूज कीजिए गाउनिंग आपको सेम करनी होगी जैसे अगर आपके पास कॉर्टन कार्मेंट है सुपोस्ज तो आप वाइल की यूज कर सकते हैं सिल्ख के लिए क्रेप की इस टैप की यूज कीजिए इस से आपका परफेक्ट लिए गाउन रेडी हो जाएगा फिफ साड़ी है हमारी टाइन डाइ साड़ी है अगर आपके पास इस तरह की कोई साड़ी है जिसमें इकत प्रिंट है ब्लॉक प्रिंट है डिजिटल प्रिंट है कोई भी य साड़े हमाई साड़े 5 मीटर के अराम से होती है तो परफेक्टली इससे घेरा क्रेट हो जाएगा और इसके कुछ अच्छा लुक देने के लिए आप इसमें ट्रिम्स यूज कर सकते हैं जैसे नेक में आप आजकल नेक के पैचिज आते हैं बने बनाएं वह आप यूज कर सक आपका कम बजट में एक न्यू गरारा शरारा आटफिट क्रेट हो जाएगा है